सीहासन गनानित्यम पदमस्चित करद्वया शुबदास्तो सदादेवी सकंद माता यशेश्विनी अर्थात सिंग पर सवार रहने वाली और अपने दोनों हातों में कमल का फूल धारंग करने वाली यशेश्विनी सकंद माता हमारे लिए शुबदाई प्रणाम मैं आचल और मैं कशिश स्वागत है आपका हमारे ड्यस्वीवी टीवी विशेश कारेकरम श्रद्वी की कख्षासे में अश्विन महा के शुकल पक्ष की पंचमिति थी और शाधिय न वरात्र की पाचवादीन है इस दिन मा सकंद माता की पूझा की जाती है पौरानिक मान्यता के अनुसार इसकंद माता हमालय की पुत्री पार्वती हैं। भगवान इसकंद या कार्थिके की माता होने के कारण उन्हें इसकंद माता कहा जाता है। वे सिंग पर अभय मुद्रा में बराजमान हैं। मां का रूप अत्यंत सुन्दर एवं चेहरे पर च चरे के बराकाश्चों एवं लक्षनों का वर्णन किया। प्रशान्त आत्मा का वर्णन करते हुए बताया कि ध्यान से हमारा और आपका चित्त भार्मुक्त हो जाता है। तथा सच्चा योगी वही है जो संकल्पवान हो और अपने मन को नियंत्रित कर सके। योगी के लिए तपस्वी होना अनिवारे है। योगी के लिए संकल्पवान होना अनिवारे होगी के लिए अंकल्पित और अपस्वी। यहान योगी को बहुत ही अभाय होना चाहिए डरपने होना चाहिए। सांसारिक मौ से ब्रह्मचरी के मार्क पर अग्रसर रहने के लिए मनुष्य के चित की जटलताओं का परत दर परत नस्च होना आवश्यक है। इसी के संदर्प में श्रधे ड्वारा महार्शी अर्विंद के महाकावे सावित्री की व्याख्या की गई। सावित्री महाकावे बड़ा ही प्रेरक अर्विंद के मेरी आटो बाइग्राफी है। आए उनके साधना जीवन में जो समस्तन अनभव हुए उसमें लिखे थे। उसमें एक चेप्टर है अचित्त के अंधेरे शुद्र प्रान के राज्य है। शुद्र प्रान के राज्य योग रिशी आचार पंडिस स्रीराम सर्मा द्वारा लिखी किताब तप और योग जिसमें एकागरता तप और ध्यान के बारे में बताया गया है। और वहीं हमारे कुलाथी पती डॉक्टर पिणा पंडिया द्वारा लिखी किताब अंतर जगत की यात्रा का ग्यान विज्ञान में बताते हैं कि योग पत पर आगे बढ़ते जाना आसान नहीं है। इसमें आने वाले अंधिरे, अडचने, मुस्कले भी जटल हैं। हर नया कदम योग साधक के सामने नई चुनोती खड़ी करता है। पर्मानंद की प्राप्ति चित्त के शुद्धी द्वारा ही संबव हैं, जिसके लिए सन्यासी के गुन होना आवश्चक है। शद्धे विवेकानंद की पुस्तक सन्यासी के गीत द्वारा सन्यासी ओका वर्नन करते हैं। तुम इसे नियती पर है। नरद कर्म इसको अपचाहे जहां बहाएं। कोई आधर से इसको माला पहनाएं। कोई निच घ्रणा जिदा कर पेरों से ठुकराएं। तुम चित शांती मत तजना। आनंद निरत रहना। यश कहा, कहा आप यश है। शर्यवरत को अनुसंकल्पित रूपों में अर्जित करने की शिक्षा देते हैं श्रद्धे बताता है कि हमार अवन विलक्षन होता है और इसे समझाते हुए परंपुचे गुरुदेव और श्रद्धे के बीच हुए समवात की कहानी भी बताते है यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें एवं अपने सुझाओ कमेंट बॉक्स में अवश्य साजा करें आप सभी को नवरात्री की हर दिख्षुक कामने धन्यवाद अवए अवणियो artist में जगु कामने मुए कामने सुझाओ की कर देम गयंटे है वहसे हमस्त espero भी कामने साज़ हो सकते है